गौतम बुध्ध ने गुस्से को नियंतरित करने के लिए कई शिक्षाय दी हैं, जो आज भी प्रासंगिक हैं। उनकी शिक्षाय सरल और गहरी होती हैं, जो आंतरिक शांती की ओर ले जाती हैं। गुस्से पर काबू पाने के उनके तरीकों को हम इस प्रकार समझ सकते हैं। ध्यान के माध्यम से मन को शांती मिलती है और गुस्से जैसी नकारात्मक भावनाय स्वतह कम होती हैं। बुद्ध ने विपश्यना ध्यान का मार्ग सुझाया, जिसमें व्यक्ती वर्तमान क्षण में रहता है और अपनी सासों पर ध्यान केंद्रित करता है। यह अभ्यास गुस्से पर नियंत्रन पाने का सबसे महत्वपूर्ण तरीका है क्योंकि यह मन को शांत रखता है और नकारात्मक विचारों को रोकता है। समयक संकल्प सही विचार की शिक्षादी है। इसका अर्थ है कि हमें अपने विचारों और द्रिष्टिकोन को सकारात्मक और सहानुभूति पूर्ण बनाना चाहिए। गुस्से के समय सही द्रिष्टिकोन रखना बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि इससे स्थिती को समझने और प्रतिक्रिया देने में मदद मिलती है। बुद्ध ने करुणा, दया और मैत्री, मित्रता का पालन करने का उपदेश दिया। यदि हम दूसरों के प्रति सहानु भूती और करुणा का भाव रखते हैं, तो गुस्सा स्वाभाविक रूप से कम हो जाता है। जब हम किसी के प्रति गुस्से में होते हैं, तो हमें उनकी स्थिती को समझने का प्रयास करना चाहिए। और यह सोचना चाहिए कि वे भी अपने जीवन में किसी न किसी प्रकार की पीडा से गुजर रहे होंगे। गौतम गुध ने कहा कि संसार की हर चीज अनित्य अस्थाई है, हर भावना, हर परिस्थिती बदलती रहती है। यह समझने से हम अपने गुष्से को भी अस्थाई मानते हैं और जानते हैं कि यह भी एक समय बात चला जाएगा। इससे गुष्से को गंभीरता से न लेकर हम उसे छोड़ने में सक्षम होते हैं। गुष्से का एक बड़ा कारण हमारा अहंकार होता है। बुद्ध ने हमें सिखाया कि हमें अपने अहंकार को छोड़ देना चाहिए। जब हम मैं और मेरा की भावना से उपर उठ जाते हैं तो हमें किसी भी प्रकार का गुष्सा नहीं आता है क्योंकि हम किसी भी चीज को अपनी प्रतिष्ठा के साथ नहीं जोड़ते। बुद्ध नेक शमा और सहानु भूती का महत्व समझाया। यदि कोई हमें आहत करता है तो हमें उसेक शमा करना चाहिए और सहानु भूती पूर्ण द्रिष्टिकोन अपनाना चाहिए। शमा करने से हमारे मन का बोज हलका होता है और गुस्से जैसी नकारात्मक भावनाय दूर होती है। जब भी हमें गुस्सा आता है तो तकाल प्रतिक्रिया देने के बजाए शांत रहने की कोशिश करनी चाहिए। बुद्ध ने सिखाया है कि किसी भी प्रतिक्रिया से पहले स्वयन को कुछ समय देना चाहिए ताकि हम स्थिती को शान्ति-पूर्वक समझ सके. बुद्ध ने सन्यम और धैर्य को महत्वपुर्ण माना. सन्यमित व्यक्ति हर परिस्थिती में शान्त रह सकता है और आवेग में आकर कोई गलत कदम नहीं उठाता सन्यम के साथ हम अपने मन को संतुलित रखते हैं जिससे गुस्सा अपने आप कम हो जाता है गौतम बुध की ये शिक्षाए गुस्से पर काबू पाने में अत्यधिक सहायक हैं गुस्से का मूल कारण हमारे भीतर ही होता है और बुध का मार्ग हमें इसे समझने और नियंत्रित करने में मदद करता है ध्यान, सही विचार, करुणा और क्षमा का पालन कर हम गुस्से पर विजय पा सकते हैं और एक शांति पूर्ण जीवन जी सकते हैं